Hello children, good morning. Today I am going to teach you English Apple subject chapter number 9. So let's continue. बीच में आपको एनिमल्स बर्ड नेम सिखाए हैं। एनिमल्स नेम से can dog, cat, rat, rabbit, squirrel, squirrel, cow, buffalo, horse, donkey, goat, pig, sheep, elephant, deer, camel, monkey, lion, tiger, leopard और फॉक्स। लेपर्ड और फॉक्स आप लोगों को वर्क बुक में एक्सरसाइज नंबर थ्री में दिया गया है कि paste picture of two nocturnal animals and their उसके नेम बताना है, उसको पेस्ट लगानी है। तो इसमें कौन से आएंगे जो अपने रात में जो दिखने मिलते हैं वैसे एनिमल है। तो लायन, टाइगर, डियर, ये सब रात में दिखने दिख, मिलते हैं अपने को। Bear, hippopotamus, giraffe, zebra, kangaroo. Bird से स्पैरो, क्रो, पैरोट, पीकॉक। ये पीकॉक दिया है आपको, पैरोट और peacock. Cook, cook, pigeon, cock, hen, duck, duck, swan, flamingo, pelican, eagle, kite, eagle और kite, owl, bat, woodpecker. Insect यानी जीव जंतु, इंसेक्ट इन जीव जंतु, butterfly, honey bee, house fly, ant, grasshopper, grasshopper. Reptiles animals है कि वो जो अपने पेट से चलते हैं, पेट से चलते हैं वैसे एनिमल है। स्नेक है, क्रोकोडाइल, लिजर्ड, टर्टल, वो पेट से चलते हैं, जमीन से पेट को चिपका के ऐसे चलते हैं।
शी एनिमल दिया है। शी एनिमल है यानी दरियाई प्राणी है जो पानी में रहते हैं दरिया के अंदर। फिश, डॉल्फिन, वेल, शार्क, वो सब क्या है, दरिया के अंदर रहते हैं एनिमल्स ये। अभी आपको थ्री नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि paste picture of two nocturnal animal and write their name. जो रात में दिखने वाले एनिमल के नेम लिखाना है तो लायन, टाइगर, उसकी पेस्ट लगाएँगे हम इधर, यानी उसकी पिक्चर लगानी है, पेस्ट पिक्चर लगानी है, इसकी स्टिकर लगाना है। Paste picture of two diurnal birds and write their name, यानी बर्ड के जो दिन में दिखाई देते हैं वैसे बर्ड के नाम देने हैं। तो डियर, कोबरा। इसमें paste picture of two animal that live on land the write the name. आपको दो नेम बताने हैं जो जमीन पर तो बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं, जैसे आप देखने जाओ तो lion, tiger, owl, leopard, bat, bear, peacock and deer live in the land पर रहते हैं, लेकिन हमने बैट और बियर का नाम लिखा हुआ है इधर। Six number, paste picture of two animal that live in water and write the name. जो पानी के अंदर रहता है क्रोकोडाइल और fish. Paste, paste picture of two animal that live on land and the in water and write their name. जो पानी और जमीन दोनों पे रहते हैं वैसे एनिमल के नाम बताना है। तो पानी और जमीन पर, पानी के अंदर और जमीन पर रहते हैं क्रोकोडाइल है, कोबरा है एंड पैथोन है, वो दोनों में रहते हैं पानी और जमीन पर। तो पैथोन और कोबरा दोनों नाम लिखे हैं हमने। Nine number, fill in the blanks with the name of animal and birds के नेम और लिखना है एनिमल्स के इधर आपको। अभी आपको इसमें दिया है गोट्स बिल्ट यानी बेबे करती है वो वन नंबर में। हॉर्स घोड़ा है वो, ने यानी हणहणता है। टू नंबर में स्नेक हिस यानी सुशवाटा मारता है वो, सुशवाटा लगाता है, फुफारता है। ओवल्स उल्लू उल्लू, वो क्या करता है? उठ उठ करता है, उठ बुलाता है वो। उठ हरियो बुलाता है उठ करता है उठ। लायंस, लायन है रोर, गर्जना करता है। कैट्स, म्याऊ, बिल्ली होती है वो, म्याऊ म्याऊ करती है, म्यू करती है। मंकी, चेटर, दांत कटने करने की आवाज़ करता है मंकी, बक बक करता है। बीज बीज, हम, बिज़ी, हम मध, मगु, मधुमक्खियाँ होती है वो, बड़बड़ करती है, गुंजन करती है। एलिफेंट एलिफेंट, ट्रम्पिट, एलिफेंट हाथी तुहारता है, ज़ोर से चिल्लाता है। डव्स, कुक, डव, कबूतर कुकू करता है। माइस, चूहे, माइस यानी चूहा। क्वैक, चीखने की आवाज़ आती है उसकी, क्वैक। बर्ड्स बर्ड्स चिरिप चहकते हैं, पक्षी चहकते हैं। गोट, बिल्स यानी गोट होती है वो बेबे करती रहती है। लाइस लाइस, मधुमक्खियाँ, बीज बड़बड़ करती है। कॉक्स, कौवा, क्रो, डक्स, क्वैक, बत्तख क्वैक क्वैक करता है। बियर्स, भालू गुंजारता है, भालू होता है वो गुंजारता है।
Seventeen number camel grunt यानी उसका बोलना, डरकना। फ्रॉग फ्रॉग क्रॉक डाउ डाउ करना। डॉग बार्क भौंकना। डॉग बार्क भौंकना। Crows cow. Write the meaning write the meaning of the following phrases and use them in, in sentence of your one one number fishy गड़बड़। The police found something fishy in the that house. Police को उस घर में कुछ गड़बड़ मिली। There is something fishy in the story. कहानी में कुछ गड़बड़ है। The teacher finds that boy's behaviour quite fishy. शिक्षक को लगता है कि लड़के का व्यवहार काफी गड़बड़ वाला है। टू नंबर have a cow एक गाय है। Father had a cow when I felled. मेरे गिरने पर पिता के पास एक गाय थी। The principal had a cow when the boy broke the window glass. जब लड़का ने खिड़की के शीशे को तोड़ा तो प्रिंसिपल के पास एक गाय खड़ी थी। Sunita had a cow when her friend told her a lie. लील बताया है कि सुनीता के पास एक गाय थी जब उसकी सहेली ने उससे झूठ बोला था। इसमें है catnap catnap Harsh took a catnap during lunch break. के हर्ष ने हर्ष ने कुब्बड़ ब्रेक के दौरान यानी ब्रेक के दौरान एक बिल्ली से झपट ली। Mother take a cat nap in the afternoon. माँ दोपहर में एक बिल्ली को झपक लेती है। Mister Pandya had some time for a cat nap before the meeting. तो मिस्टर पंड्या ने मुझे एक बिल्ली की झपटी के लिए बुल कुछ दिया था।
मिला दिया था। अभी फोर नंबर है। Four number, let the cat out of the bag. The little girl let he cat out of the bag. एक छोटी सी लड़की ने बिल्ली को थैले से बाहर निकाल दिया। Mohan could not wait to share the secret with his father. कि मोहन ने अपने पिता के साथ रहस्य साझा करने के लिए इंतजार नहीं किया कर सका, इसलिए उसने बिल्ली को बैग से निकाल दिया। इसमें दिया है कि Jai is a naughty boy. Jai is a naughty boy. He let he let the cat out the bag and told mother about the picnic. Let the cat out of the bag and told mother about your picnic. तो जय एक शरारत लड़का है, उसने बिल्ली को बाहर से निकाला और माँ के हमारे पिकनिक के बारे में लगाया। Dog day, dog day, dog day कुत्ते के दिन। It is beginning of dog day in summer. गर्मियों में कुत्ते के दिन की शुरुआत है। I eat lots of ice cream to beat the summer dog day. गर्मियों में कुत्ते के दिनों को मात देने के लिए कुत्ते की ढेर सारी आइसक्रीम आइसक्रीम खाई। Tom can not live in the dog day of summer. Tom गर्मी के कुत्ते के दिनों में नहीं रह सकता। टॉम टॉम है वो गर्मी कुत्ता है। टॉम कैट डॉग है वो गर्मी के दिनों में नहीं रह सकता। Can not live in the can not live in the dog day of the summer. Six number, raining cats and dogs.
Raining cat and dogs. बिल्लियाँ और कुत्ते बारिश कर रहे हैं। I can not go out of the house because it raining. इसमें आपको बताया है कैट्स एंड डॉग्स यहाँ तक है। I can not go out of the house because it is raining cats and dog. बिल्लियों घर से बाहर नहीं जा सकते क्योंकि बारिश हो रही थी। It is raining cats and dog so the school are closed. बिल्ली और कुत्ते बारिश हो रही थी इसीलिए स्कूल बंद है। There is a traffic jam because the raining cat and dogs. वहाँ एक ट्रैफिक जाम है क्योंकि बारिश हो रही है। कॉपी कैट कॉपी कैट दिया है इसमें कि सोहम नकल बिल्ली, कॉपी कैट नकल बिल्ली। Soham is a copy cat because he wear the same same clothes is his friend. इसमें आपको बताया है कि सोहम एक नकल बिल्ली है क्योंकि वह वही करती पहनती है जैसे हाई door. Don't be a copy cat, use your imagination and draw a picture. के हम पागल बिल्ली मत बनो, अपने विस्तार का प्रयोग को और एक लघु रेखा खींचे। Why don't you write your own sentence? Don't be be a copy cat. Question mark दिया है आपको कि आप अपने वाक्य खेर करो, नहीं लिखो, क्वेश्चन मार्क कॉपी न करें। अब eight number get a lion share. शेर का हिस्सा मिलता है। The elder son got a lion share in his father property. के बड़े बेटे को एक हिस्सा मिला अपने पिता की संपत्ति शेर को। I got a lion share of the prize. I got a lion share of the prize.
कि इसमें बताया है आपको कि मुझे पुरस्कार का एक शेर का हिस्सा मिला है। The young young boy got a lion share of the chocolate. युवा लड़के को चॉकलेट का एक शेर का हिस्सा मिला। युवा लड़के को चॉकलेट का एक शेर का हिस्सा मिला। बड़े बेटे को एक मिला अपने पिता की संपत्ति के शेर का हिस्सा। मुझे पुरस्कारों का एक शेर का हिस्सा मिला और युवा लड़के को चॉकलेट का एक शेर का हिस्सा मिला। आपको दिया है कि get a lion share, get a lion share. The elder son got a lion share in his father property. बड़े बेटे को एक हिस्सा मिला अपने पिता की संपत्ति का शेर का। I got a lion share of the prize. मुझे पुरस्कारों का एक शेर का हिस्सा मिला। The young boy got a lion share of the chocolate. युवा लड़के को चॉकलेट का एक शेर का हिस्सा मिला। ऐसे आपको करना है, समझ गए? ओके, अंडरस्टूड।